बोले गोपे बोले है राधा राधा इना दायो भगक्तनि माँबा माँबा पीना आद कीना दायो को पन्या यहाँ होगे सणुलका बोली में आखा तुम सुर्यादी बोह मारा भूमत अनमुरादी है बोली राता तुम सुर्टी नजिस्टा प्रेपमात अनमुर्यष्र तुमrant अनमुरादी है जवाब दिया जहां पर भगवान का कीरतन हो भगवान की गुड़ान का होंगी भगवान की अनिक प्रकार की भोग ते होंगी कनया पही पर होंगी और नहीं बात साधी की तो तुम साधी की बात कर रही हों तो सुनो एक बात दूसरी बुले तो राधा बुली कि मैं ऐसा बाग चाहती हूँ और मैं ऐसा बाग चाहती हूँ और जिसकी तक कलिया खिधी रहे आत्मा से ऐसा बाग चाहती हूँ आत्मा से ऐसा बाग चाहती हूँ तक कलिया खिधी रहे आत्मा से ऐसा बाग चाहती हूँ माधा जी बोड़े है ललता तुम साथी की बाग कर नहीं हो सुना मीं ऐसा बाग चाहती हूँ जिसकी तक कलिया खिधी रहे आत्मा से ऐसा बाग चाहती हूँ खुल सब तो मैं कहती हूँ और तरसन की मुई लाले पढ़े गोरे से अपन आए पढ़े गोरे से अपन आए पढ़े आरी कमसे भटक नहां कली हूँ ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ-ओ आरे कमसे भटक नहां कली हूँ और अंतर ठंदे हुए लाले पढ़े गोने से अपन आले पढ़े गए गोने से अपन आले पढ़े गए बोले बाबा चले हैं भगवान के दर्शन करने के दिए क्या सूचते जा रहीं मट में जाने को लोग मुझे देख भाग जाते हैं जाने को लोग मुझे देख भाग जाते हैं जाने क्यों नहीं बसाते हैं आले सुबेश मेर भटकी रहां तल्ये लाला मौनों और आप रले कंपिसी आरासाने परे बरासाने परे नारे परे बरे है आई रिखखरी आप्स पर अफ्यान है रिखखरी आपिन्वे आप सुन्फ आप्स पर्फिए है रिखखरी आपतो is wea रिखखरी आप औरां दर्स अज है को यह को जो आप यह इन्म बोले बाबा चले हैं, कहां, दर्शन करने के लिए भगवान पनया के लिए बहुत देर में पहुच पाए, कहां, सनक, सनन, सनातन, सन्त कुमार चारों रिश्यों ने स्रबड किया था, महराज और इनहीं सनन्त कुमार ने, भगती ग्यान और वैराग को कथास रवड कराई, तो जब ग्यान और वैराग ने कथास रवड की है, जो भुड़ापे में लीन हो गए थे महराज परीचर, इस कथा को सुनने के बाद में उनके उपर, जबानी आ गई, और मैया पर भुड़ापा आ गया, और इसी स्रीमद भाग बत कथा को, गौकर ने अपने भहिया, धुंदकारी को स्रवड कर रही, और धुंदकारी ने जब कथा को सुना, तो प्रभु की परमधाम के लिए चला गया, और इसी स्रीमद भाग बत कथा को, नेमी साड़ छेत्र में बैट करके सूत जी महराज, अठासी हजार रिशियों को स्रवड करा रही है, परीच्छ जी, ध्यार रखना, और इसी स्रीमद भाग बत कथा को, मुझे सुनाने के लिए अवजर मिला है आप जैसे भक्त गड़ों को, अर्था, कथा तो गणगण हो रही है, सहर सहर में चल रही है, बगता भी कहने वाले बहुत हैं, सुनने वाले प्रोता भी बहुत हैं, कथा तो प्रभु की ये कई है, मगर कहने कहने का फर्क है, कथा तो एक ही है कोई किसी भी प्रकार से कहता है तो कोई किसी भी प्रकार से कहता है लेकिन प्रभू की चरचाएं कभी खत्व नहीं होई कहने बाले जितने भी बक्ता थे वो सभी प्रभू के दाम के लिए चले गए लेकिन किसी ने कथा को संपूर तरीका से नहीं कह पाया हरी कथा अनंता प्रभु की कथाओं का कभी यंत नहीं हो दो है कथा एक है लिकले कहने कहने का फर्क है आपकी पावन में गाओं सुशेंगें में जो कथाओं चल रही है और आप सभी भक्त कथा को स्रवडबर रहे हैं करना भी चाहिए बड़े ही सौभाग की बात होती है जो प्रभु की चर्चाएं सुनने के लिए मिलती है तो आप कथाओं करने से पहले दो बिलट भगवान का कीतन बोलेंगे जिससे मनवाड़ी सुद्ध हो जाए थीक है उसकी बाद में आप लोगों को कथाओं रवड़ कराएंगे